CAPF AC 2023 Mentorship Program में ये आपका इस वीडियो में work for week 1 first week का आपको होमवर्क ये मिलेगा। इसमें हमेशा ध्यान रखो कि ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो भी आप ज्वाइन कर रहे हो उसमें आपको टास्क दिया जाएगा, असाइन टास्क असाइन किया जाएगा, उसको आप कंप्लीट करोगे, उसके बाद होमवर्क दिया जाएगा और ये फिर उसको सोल्व करोगे, आइदर वो Paper 1 हो या Paper 2। The more, uh, you read about the things, uh, more and more times, आपको बेसिक्स को पहले करना है। जितना अधिक से अधिक टाइम उसको दोगे, अधिक से अधिक बार उसको पुश करोगे, उतना फायदा होगा। अभी आपके पास टाइम है, अभी आपके पास 11, uh, प्लस मंथ हैं, तो 11 प्लस मंथ में अभी शुरू में जो भी सपोज फर्स्ट टाइमर हो तो उनको बेसिक, अ, प्रिपरेशन करना है। जो सेकेंड टाइमर भी फॉर एग्जांपल हो, थर्ड टाइमर हो, लेकिन यदि आपसे कुछ मिस हुआ, पीछे, अ, कुछ कमी रह गई, तो आप उस कमी को पूरा करो। आप क्वेश्चन पैटर्न को देखो, क्वेश्चन पेपर को देखो, जो प्रीवियस ईयर पेपर आप एटलीस्ट, अ, अभी जो है स्टार्ट कर रहे हैं तो एटलीस्ट 5 ईयर्स के पेपर को देखो। पेपर जो प्रीवियस ईयर के पा-, पेपर हैं वो सबसे अच्छा तरीका है देखने का कि हमारा exam पैटर्न क्या है, हमें किस ढंग से क्वेश्चन आते हैं और उसी अनुसार आपको वर्क करना है। एनसीईआरटी आपका पिलर है। आप ये ना सोचो कि एनसीईआरटी हम, अ, पढ़ते हैं, ऑलरेडी हम ग्रेजुएट हो चुके हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हो चुके हैं, दैट डजेंट मैटर। अ, एनसीईआरटी जो बेस है उसके बाद इनफैक्ट कोई भी सब्जेक्ट लो, चाहे आप हिस्ट्री फॉर एग्जांपल लो तो हिस्ट्री आपको 12th के क्लास तक का करना है, ज्योग्राफी लेते हो 12th क्लास तक करना है, इकोनॉमिक्स लेते हो 12th क्लास तक करना है, मैथ लेते हो तो 10th क्लास तक करना है, English लेते हो 10th क्लास तक का करना है। तो ब-, अ, साइंस जो है, साइंस मेजॉरिटी पार्ट जो है वो आपका 10th क्लास तक, कुछ जो आपका क्लास 12th वाला कुछ कंपोनेंट है। तो मेजॉरिटी चीज़ें जो है, अ, अप टू क्लास 12th तक का ही है। और हमेशा ध्यान रखो कि जो सिलेक्शन आपका है वो 100% नहीं चाहिए, परफेक्ट नहीं होता है। But here is the difference. Difference ये है कि इवन आप ग्रेजुएशन का exam देते हो, आप कोई भी पोस्ट ग्रेजुएशन का exam देते हो, आपने सही से चीज़ों को ना पढ़ा तब भी आप उसको exam में जाते हो, कुछ क्वेश्चंस आते हैं उसको लिख देते हो। लेकिन यहाँ कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसको डीपली पढ़ने की ज़रूरत होती है, थॉरोली पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो इस प्रोग्राम में आपको होमवर्क दिया जाएगा और उस होमवर्क को आप करोगे, फिर जहां आपको प्रॉब्लम होगा वो पर्सनल लेवल पे आपको, आ, गाइड किया जाएगा और जहां ज़रूरत होगा वहां आपको और जो है रिकॉर्डेड कंपोनेंट आपको वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा, उसका लिंक प्रोवाइड किया जाएगा। और अभी से आप ध्यान रखो कि you have to focus equally on both papers. किसी भी पेपर को आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। खास करके जब हम देखते हैं हिंदी मीडियम वाले जो स्टूडेंट होते हैं, हिंदी मीडियम वाले जो Aspirants होते हैं, तो वो उनको लगता है ना कि बस Paper 2 में किसी ढंग से हम काम चला लें, तो ऐसे नहीं होता है। आप देखो जो Cut off है, जो आपका मार्क्स, हाल के दिनों में, तो 300 प्लस आपको स्कोर लाने हैं। तो 300 प्लस स्कोर इतनी आसान भी नहीं होता है। 600 में से आपको 320, 325, 310, डिपेंडिंग ऑन आप किस ग्रुप में हो। अब यदि आप एस सी एस टी में हो तो आपको कम की ज़रूरत होती है थोड़ा, फिर यदि आप एक्स सर्विसमैन में हो तो उसमें तो बहुत कम की ज़रूरत होती है, लेकिन एक्स सर्विसमैन के कैंडिडेट ही जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है वो फुलफिल नहीं कर पाते हैं। तो आपको अभी से ही Paper 1 और Paper 2 दोनों पे फोकस करना है। किसी भी चीज़ को यदि आप सिलेबस को देखो, ऑलरेडी हमने सिलेबस और बुक लिस्ट आपको बताया हुआ है, तो जब आप सिलेबस को देखते हो तो Paper 2 में क्या है कि Paper 2 में सपोज ऐसे लिखने के लिए पूछा गया है आपसे, तो ऐसे वो टॉपिक कहाँ से आ रहे हैं, वो आइदर आपके हिस्ट्री से आ रहे हैं, वो करंट अफेयर से आ रहे हैं, ज्योग्राफी से आ रहे हैं, कुछ जो हमारी सोसाइटी से आ रहे हैं। तो एनसीईआरटी को यदि आप पढ़ते हो, पॉलिटिकल सिस्टम को पढ़ते हो, इकोनॉमी को पढ़ते हो, तो बेसिक आपको इंग्रेडिएंट्स वहीं से मिलेगा। तो हम इसमें कोशिश करेंगे जो आपको टास्क देंगे, जो आपको होमवर्क देंगे, तो इसमें पहले पढ़ने के लिए दोगे, पढ़, पढ़ने के लिए दे रहे हैं कि आप ये इनको पढ़ोगे। उसके बाद जब आपको क्वेश्चन दिया जाएगा तो क्वेश्चन दोनों पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया जाएगा, Paper 1 और Paper 2। ऑब्वियसली है कि फिर आपको जो ग्रामर वगैरह से लेकर के सारी चीज़ें आपकी कराई जाएगी। तो इसमें से आप ध्यान रखो कि कुछ आप जो ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से Paper 1 के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को आ, करना है और Paper 2 के जहाँ ज़रूरत है, जैसे कुछ बुक जो होगा वो आपको Paper 2 में अधिक आ, काम आएगा, कुछ जो बुक होगा वो Paper 1 में अधिक काम आएगा, तो उस अनुसार से आपको वर्क करना है। फिर आप अभी से ही न्यूज़पेपर पढ़ने की हैबिट बनाओ। जो न्यूज़पेपर में खास करके आप और कुछ पढ़ो या ना पढ़ो, एडिटोरियल के पेज ज़रूर पढ़ने हैं। जिनका English मीडियम है, जिनका माध्यम जो है English है, तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, ओनली आप English मीडियम वाला पढ़ोगे। लेकिन जिनका हिंदी माध्यम का है तो आप जो डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर एडिटोरियल संपादकीय जो है वो आ, आप हिंदी में पढ़ोगे और सप्ताह में 2 डेज एटलीस्ट कोशिश करोगे कि 2 डेज आप English वाला पढ़ो, तो दोनों आपका बैलेंस रहेगा। अभी हम आपको जो होमवर्क इसमें असाइन कर रहे हैं वो उसमें हिस्ट्री के लिए, तो मैं पहले English वाला दिखा देता हूँ, फिर हिंदी वाला बुक लिस्ट। तो ऑलरेडी आपको ये बताया जा चुका है कि जो मैंडेटरी में से है, मैंडेटरी में क्या है, एनसीईआरटी का क्लास ट्वेल्थ है, तो क्लास ट्वेल्थ में themes in Indian history part 1, part 2, part 3, इसको आप नोट्स ही मान करके चलो। जैसे हम कुछ बुक्स होता है वो मोटा बुक है, उसमें हम नोट्स बनाते हैं, तो लेकिन ये वाला जो है themes in Indian history part 1, part 2, part 3, इसको आप ये मानो कि हमारे लिए नोट्स ही है और इसको लाइन वाइज करना है। और ओरिजिनल आप बुक से पढ़ोगे, जिनके पास सपोज बुक है हार्ड कॉपी में तो ठीक है, नहीं तो आप सॉफ्ट कॉपी में पढ़ोगे।
ओरिजिनल बुक पढ़ने से क्या होता है, कुछ जो कंटेंट है वो आपको मैप के थ्रू दिया हुआ रहेगा, कुछ बॉक्स में कुछ चीजें दी रही दी होती है। लेकिन यदि आप एनसीईआरटी का समरी पढ़ते हो, बहुत सारे पब्लिकेशन के समरी आते हैं, तो समरी में क्या है ना कि कुछ चीजें ओरिजिनलिटी आप मिस कर जाते हो। अभी मैं आपको दिखाता हूँ फॉर एग्जांपल फर्स्ट चैप्टर, और फिर आपको ऑब्वियसली है कुछ जो कंपोनेंट्स हैं उसको रिकॉर्डेड में भी रहेंगे। ओके, तो ये आपको ये तीनों है। फिर उसके बाद an introduction to Indian art, तो दो इसमें क्लास 11 का और क्लास ट्वेल्थ का, तो आर्ट एंड कल्चर के लिए पहले आपका क्लास 11 का ही सिर्फ आता था, अब क्लास ट्वेल्थ का भी आ गया है। तो ये आप आर्ट एंड कल्चर के लिए ये पढ़ोगे। अब उसके बाद एक्स्ट्रा में से आपको जब ये वन राउंड में ये कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद आप इस पर हाथ लगाओगे। तो ये ऑप्शनल में स्पेक्ट्रम आप मॉडर्न के लिए पढ़ सकते हो, या फिर स्पेक्ट्रम नहीं पढ़ना चाहते हो तो मॉडर्न इंडिया जो ओल्ड एनसीईआरटी है क्लास ट्वेल्थ का बिपिन चंद्रा वाला, फिर मेडाइवल इंडिया है old NCERT by Satish Chandra, and ancient India जो है NCERT class 11 old by R S Sharma, ये पढ़ोगे। और प्रीवियस ईयर पेपर मैंडेटरी है और टेस्ट सीरीज ऑब्वियसली है, इसमें आप प्रोग्राम में जो Mentorship Program में हो तो उसमें आपको रेगुलर रूप से एवरी वीक आपको टेस्ट कुछ ना कुछ चीजें मिलते रहेगी, तो आप उस पर वर्क करते रहोगे। और फिर आगे जब वंस आपका सिलेबस कंप्लीट कर लोगे तो फुल लेंथ टेस्ट आपको दोनों पेपर, Paper 1 Paper 2 दोनों में मिलेंगे। लेकिन प्रीवियस ईयर पेपर अभी देखो, प्रीवियस ईयर पेपर से कुछ क्वेश्चंस तो आपको अ, उसी से मिलते हैं। अब कुछ ऐसा नहीं है कि सेम हूबहू क्वेश्चन वो दे देगा, नहीं, लेकिन उससे आपको एक आइडिया मिल जाता है, कुछ कंपोनेंट आपका उससे मिल जाएगा। तो ये आपका सेम हिंदी में बुक ये लिखा हुआ है, अ, उसी का जो इंग्लिश वर्जन था उसका नेम आपका यहाँ हिंदी में लिखा हुआ है। अब यदि हम एंशिएंट और मॉडर्न और मिडाइवल इन तीनों को जो थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री है, themes in Indian history three part में है, तो थ्री पार्ट में है तो आपके टोटल फिफ्टीन चैप्टर हैं। तो एंशिएंट में फोर चैप्टर हैं, यानी कि पार्ट वन में फोर चैप्टर हैं, पार्ट टू मिडाइवल में फाइव चैप्टर हैं और पार्ट थ्री यानी कि मॉडर्न में सिक्स चैप्टर हैं। तो टोटल फिफ्टीन चैप्टर हैं। इन फिफ्टीन चैप्टर को आपको एक तरह से ट्वेंटी डेज के आसपास में कंप्लीट अभी करना है। तो अब जो अभी हम ती, तीनों का ये इंग्लिश में पहले दिखा देते हैं फिर हिंदी में। तो देखो फर्स्ट जो चैप्टर है थीम वन, तो इसमें bricks beads and bones Harappan civilization, तो हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में आ, ये उसको वर्क करना है। थीम टू जो है वो उसमें आपका है किंग्स फार्मर्स एंड टाउन्स, तो जो किंग्स हैं जो राजा हुआ करते थे, फार्मर्स एंड टाउन्स, तो अर्ली स्टेट्स एंड इकोनॉमीज। तो ये देखो इसमें हड़प्पन सिविलाइजेशन है, तो हड़प्पन सिविलाइजेशन वो सिविलाइजेशन है, उसमें देखा जाए तो बहुत सारी चीजें जो है लिखी हुई, कुछ लिपियां तो है, कुछ चित्रात्मक राइटिंग्स तो है लेकिन अभी तक हम उसको नहीं पढ़ पाए हैं। इसमें देखो प्रॉपर टाइमिंग नहीं दिया हुआ, लेकिन यहाँ आप आते हो तो सी सिरका, इसको शी को सिरका पढ़ते हैं, तो सिरका 600 बीसी यानी कि बुद्धा के करीब टाइम से लेकर के 600 यानी कि करीब करीब हर्षवर्धन, अ, के थोड़ा सा पहले वाला, अ, ये पीरियड में, ठीक है। तो अब इसमें से देखोगे कि जो राजा इधर स्टार्ट होते हैं, इसके पहले ही आप इस बीच में ही देखोगे कि जो 16 महाजनपद होते हैं तो उस महाजनपद के वगैरह के बारे में पढ़ोगे तो उसमें से, अ, देखोगे कुछ चीजें आपको मैप में दिया हुआ है, बहुत सारी चीज उसके कैपिटल वगैरह। तो इस वजह से मैं बोलता हूं कि ओरिजिनल चीजों को पढ़ोगे। फिर थीम, अ, 3 में आता है तो सेम पीरियड ये है, लेकिन यहाँ किंग्स फार्मर्स एंड टाउन्स पढ़े हो, लेकिन यहाँ किनशिप कास्ट एंड क्लास यानी कि सोसाइटी है सच पढ़ोगे। यहाँ एक तरह से पॉलिटी है और इकोनॉमी है, और यहाँ आपको सोसाइटी का पढ़ना है। और थीम 4 में है जो thinker beliefs and buildings cultural development, ये यहाँ कल्चर के बारे में। तो ये तीन जो चैप्टर है वो सिरका यानी कि 600 बीसी से 600 सीई के बारे में ये आपको पढ़ना है। तो यानी कि 1200 ईयर्स का हिस्ट्री के बारे में इसमें। तो ये आपका थीम 1 है। अब थीम 2 जो है आपका है, थीम टू, अ, में, सॉरी पार्ट 2 जो है उसमें थीम, अ, इसमें 5 चैप्टर हमने बताया था आपको। तो जो थीम 5 यानी कि, यानी कि इसमें फर्स्ट चैप्टर जो कह सकते हैं, तो through the eyes of travellers. देखो हिस्ट्री जो है, हिस्ट्री कहते हैं ना कि हिस्ट्री क्या है, हिस्ट्री हमको जो पास्ट में कुछ चीजें हो चुकी है, हिस्ट्री एक, अ, जो हमारे टीचर हैं, अ, आप लोग जानते होंगे, तो बोलते हैं कि, अ, history is the continuous dialogue between, uh, past and present. तो जो कुछ आज हम प्रेजेंट में देख रहे हैं, जो कुछ ऑब्जर्व कर रहे हैं, जो लाइफ हम जी रहे हैं, कहीं ना कहीं उसकी नींव जो है पास्ट में है, तो हम उसके बारे में पढ़ते हैं। तो इतिहास की जानकारी के लिए 3 सोर्सेस हैं। पहला सोर्स क्या है? राइटिंग्स। लेकिन राइटिंग्स यदि आप हड़प्पन सिविलाइजेशन में देखो तो राइटिंग्स नहीं है हमारे पास। एक जो आपका है एक्सकेवेशन, जो आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन, तो इंडस वैली सिविलाइजेशन की सारी स्टडी जो है हमारा आर्कियोलॉजिकल एक्सकेवेशन के आधार पर ही है। और तीसरा जो होता है कि फॉरेन राइटर्स जो हैं, जो फॉरेन ट्रेवलर्स जो आए हैं, फॉरेन, अ, ट्रेवलर्स जो आए, उन्होंने अपने जो यात्रा वृत्तांत जो उन्होंने अपने ट्रेवलॉग्स को प्रेजेंट किए हैं। तो इसमें देखो थ्रू आई ऑफ ट्रेवलर्स, तो फॉर एग्जांपल अल्बेरूनी इसमें पढ़ोगे, इब्न बतूता पढ़ोगे, इसमें और, अ, जो फॉरेन ऑथर्स आए हैं, अ, फॉरेन ट्रैवलर्स आए हैं उनके बारे में पढ़ोगे, और वो उन चीज़ों को, हमारे इतिहास को किस ढंग से स्टडी किए और किस ढंग से उसको ये संबंध में भी पढ़ोगे। तो ये आपका टेंथ से, अ, सेवनटीन्थ सेंचुरी। अब एक चीज देखोगे, ये एट्थ से एटीन्थ सेंचुरी, टेंथ से सेवनटीन्थ सेंचुरी, ये देखो फोर्टीन्थ टू सिक्सटीन्थ सेंचुरी, सिक्सटीन टू सेवनटीन सेंचुरी और सिक्सटीन टू सेवनटीन सेंचुरी। अब बीच का कुछ पीरियड देखोगे कि मिसिंग है। तो हर जो बुक होता है उसका एक अपना दायरा होता है। अब आप इन, इन, इन बुक में सारी चीजें आप नहीं पाओगे, इसी वजह से हमने और आपको बोला है फॉर एग्जांपल एंशिएंट जब आप आर एस शर्मा की पढ़ोगे, मेडाइवल आप सतीश चंद्रा की पढ़ोगे और मॉडर्न आप बिपिन चंद्रा की, तो इसमें से एक्स्ट्रा और चीजें मिलेगी। तो एक ये वाला जो है कि बेस हमारा है, बैकग्राउंड ये तैयार कर रहा है। तो जब मजबूती आपका बैकग्राउंड में, नींव आपका मजबूत होता है, तो आप उस पर जितना लेयर चाहो उस पर चढ़ा सकते हो। तो ये आपको अपनी मजबूती बनाना है, पहले पिलर बनाना है। बहुत सारे क्वेश्चंस जो है डायरेक्ट इसमें से पूछे जाते हैं। तो थीम फाइव यानी कि मेडाइवल में थीम वन एक तरह से है कि through eye of traveller perceptions of society. Next आपका थीम सिक्स यानी कि थीम टू इसमें मेडाइवल में ये भक्ति सूफी ट्रेडिशंस, ठीक है, changes in religious belief and devotional text, तो ये eighth to eighteenth century. For example इसमें नानक, कबीर, रैदास, मीरा, बहुत सारे लोग हैं उसमें से। नेक्स्ट फिर आपका इसमें है theme seven imperial capital Vijayanagar. तो विजयनगर आप देखोगे कि फॉर एग्जांपल विजयनगर एम्पायर में आपको क्वेश्चन भी यह पूछा गया कि जो विजयनगर के एम्पायर है एक तरह उसके फाउंडर कौन है, हरिहर और बुक्का। तो हरिहर और बुक्का क्या है, संगम डायनेस्टी के हैं। तो संगम डायनेस्टी के बाद देखोगे सुलुबा डायनेस्टी होता है, उसके बाद तुलुबा डायनेस्टी। तुलुबा डायनेस्टी के ही जो है कृष्णदेव राया, जो कृष्णदेव राय हैं यानी कि जो विजयनगर एम्पायर है उसके सबसे प्रतापी सम्राट जो होते हैं वो कृष्णदेव राय। तो संगम, सुलुबा, तुलुबा और अराबिदु। जो लास्ट आप देखते हो कि राक्षस तंगड़ी का, जो तालीकोटा का बैटल ऑफ तालीकोटा या राक्षस तंगड़ी का युद्ध उसको कहते हैं 1565, तो वो विजयनगर एम्पायर से ही संबंधित है। तो विजयनगर एम्पायर के बारे में जो फॉरेन ऑथर्स वगैरह हैं बहुत सारी चीजों को उसमें से देखोगे, बहुत सारे क्वेश्चंस आपको डायरेक्ट, जैसे रामनवमी टिब्बा जो है वो आपका मिलेगा, फिर और बहुत सारी आ, मिलेंगे चीजें, तो उसको जब रेगुलर पढ़ोगे, क्वेश्चंस देखोगे, तब आपको पता चलेगा। अब थीम फाइव, अब ये दोनों एक तरह से मुगल एम्पायर में आ जाते हैं। तो peasants, zamindars and state, agrarian society and the Mughal empire. आप जानते हो कि कोई भी स्टेट एम्पायर जब बनता है तो इकोनॉमी सबसे स्ट्रॉन्ग पिलर होता है, इकोनॉमी और पॉलिटी। तो जो इकोनॉमी है जब तक स्ट्रांग नहीं होगा, आप देखोगे कि एंशिएंट टाइम में लार्ज एम्पायर नहीं रखा जाता था। क्यों लार्ज एम्पायर नहीं बना? Large number of forces, soldiers नहीं रखे जाते थे, सैनिक नहीं रखे जाते थे, सेना नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि सेना को पैसे देने, वेतन देने के लिए आपके पास रिसोर्सेस होने चाहिए, तो रिसोर्सेस उतने नहीं थे। लेकिन जैसे जैसे खेती के स्थिति में सुधार हुआ, ट्रेड व्यापार स्टार्ट हुआ, तो जो राजा थे उनको कर मिलने लगा। इसी वजह से देखोगे आप एंशिएंट इंडिया में देखो बहुत सारे जो हमारे धर्मशास्त्र या जो बहुत सारे बुक्स हैं, तो उसमें वन सिक्स्थ आपका जो टैक्स लेने का है, तो पहले जो था वो एक तरह से आ, भाग जो देते थे वो बलि एक तरह से कहते हैं, तो उसमें से जो वॉलेंट्री रूप से देते थे, वॉलेंट्री रूप से कि यस स्वतः रूप से हम देते हैं राजा को ताकि हमारा राजा स्ट्रांग हो, ताकि हमें प्रोटेक्शन कर सके। लेकिन धीरे धीरे लोगों ने जो भाग और बलि था उसको देना बंद कर दिया, तो एक तरह से टैक्सेशन जबरदस्ती इंपोज किया गया। तो आप देखोगे कि आइडियल टैक्सेशन जनरली 1/6 टू 1/4 तक रखा गया, लेकिन जब अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में देखते हो तो वन हाफ यानी कि टैक्सेशन था एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का वन हाफ। क्यों? क्योंकि जो अलाउद्दीन खिलजी है उसे मंगोलों का आक्रमण झेलना पड़ा। फिर उसके बाद जो साउथ इंडिया कैंपेन यदि मलिक काफूर के नेतृत्व में देखोगे कि उसने साउथ इंडिया पे अटैक किया, तो और वो सिकंदर सानी बनना चाहता था, सिकंदर सानी सेकेंड अलेक्जेंडर, यानी कि वो चाहता था कि हम भारत में पूरे विजय करने के बाद हम और दूसरे पार्ट को भी देखें। तो यदि आप सिकंदर सानी बनना चाहते हैं, दूसरा अलेक्जेंडर बनना चाहते हैं, तो आपकी बड़ी सेना होनी चाहिए। तो देखोगे कि वो क्या करता है अलाउद्दीन खिलजी, वो एक तो टैक्सेशन बहुत ज्यादा बढ़ा देता है, और टैक्सेशन बढ़ाने के बाद क्या करता है, महंगाई को कंट्रोल रखता है, और जो महंगाई बढ़ना नहीं चाहिए, माप तौल सही होना चाहिए, तो ये सारी चीजों को करता है। तो इसमें थीम 8, थीम 9, इसमें देखोगे कि peasants, zamindars and state, agrarian society and the Mughal empire और किंग्स एंड क्रॉनिकल्स। अब इसमें से देखोगे कि मैंने बोला ना बहुत सारी पार्ट आपका मिसिंग इसमें होगा, तो इसी से सारा कवर नहीं हो जाएगा। फिर उसमें और देखोगे कंपोनेंट, जैसे दूसरे बुक्स को देखोगे तो कुछ चीजें आपको उससे क्लियर होगा। नेक्स्ट पार्ट 3 यानी कि मॉडर्न, तो इसमें देखो 6 चैप्टर हैं। तो इसमें colonialism and the countryside, exploring official archives. तो जो ब्रिटिश ऑफिशियल्स थे वो डिफरेंट पार्ट में घूमे टहले, तो वहां उन्होंने देखा किसी भी जगह पे यदि आप शासन करना चाहते हो तो वहां के बारे में जानना होगा, वहां की चीजों के बारे में। फिर आपका थीम 11 में है रिबेल एंड द राज, यानी 1857 का जो रिवोल्ट है उसके संबंध में। थीम 12 का है कॉलोनियल सिटी, जो अर्बनाइजेशन। देखो इंडियन सोसाइटी में हम 3 अर्बनाइजेशन एक तरह से इंडियन हिस्ट्री में 3 अर्बनाइजेशन फेज देखते हैं। फर्स्ट अर्बनाइजेशन क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, जो आईपीसी जो है Indus valley civilization first urbanization है। सेकेंड अर्बनाइजेशन जो है वो बुद्धा के टाइम में जो होता है महाजनपद पीरियड, ठीक है। थर्ड अर्बनाइजेशन जो है एक तरह से वो इल्तुतमिश से स्टार्ट होकर के, या कह सकते हो कुतुबुद्दीन ऐबक से लेकर के एक तरह से आपके औरंगजेब तक आता है, और फिर एक तरह से ये कंटिन्यूटी में चलते रहती है, ठीक है। फिर आपका तो इसमें अर्बनाइजेशन, प्लानिंग एंड आर्किटेक्चर, कोई भी शहर को किस ढंग से बनाया गया।
थीम 13 में आपका है Mahatma Gandhi and the nationalist movement. अब ये यहाँ से ये आता है नेशनल मूवमेंट, फिर यहाँ देखोगे अंडरस्टैंडिंग पार्टीशन, फिर आपका फ्रेमिंग द कॉन्स्टिट्यूशन। अब ये वाला पार्ट एक तरह से देखोगे कि पॉलिटी और हिस्ट्री का मिक्स है, तो इसमें से ये सारी चीजें अब थीम 15 तक आपके पास है। अब ये क्लास ट्वेल्थ के बच्चे के लिए बनाया गया है, बच्चे एकदम नहीं है ये कह सकते हो, लेकिन जो एक स्टूडेंट क्लास ट्वेल्थ में है, यदि आप ग्रेजुएट हो चुके हो तो 3 इयर्स बैक जाओ, लेकिन हो सकता है आपने हिस्ट्री नहीं पढ़ा हो, आपने इंजीनियरिंग पढ़ा हो, आपने आर्किटेक्चर पढ़ा हो, आपने साइंस पढ़ा हो, आपने मैनेजमेंट पढ़ा हो, आपने कुछ भी और चीजों को पढ़ा है, लेकिन हिस्ट्री क्या है उस आधार पे आपको हिस्ट्री को चीजों को पढ़ना है। तो जो एक क्लास ट्वेल्थ का बच्चा समझ सकता है उतने चीजों को दिया गया है। अब इसी को हमने आ, हिंदी वाला चीजों को दिया है कि थीम 1 2 3 4 जो आपका ये भाग 1 1 2 3 है, तो इसमें विषय थीम 1 यानी कि ईंटें, मनके और अस्थियां, हड़प्पा सभ्यता, ये ठीक है। तो इसमें आपका सो, तो अब ये देखो कि जो हिंदी माध्यम वाले हैं वो हिंदी माध्यम वाले पढ़ो, जो इंग्लिश माध्यम वाले हो वो अपना इंग्लिश में पढ़ो। At the end of the day exam में क्या है, Paper 1 जो होता है, तो Paper 1 में क्या है, आपको क्वेश्चन पेपर जो है हिंदी में भी मिलता है, इंग्लिश में भी मिलता है, आपका दोनों में होता है। जहां आपको हिंदी में कंफ्यूजन है तो आप इंग्लिश वाला देखो, इन नॉर्मल बोला जाता है कि if there is any confusion English वाला जो वर्जन होगा वो फाइनल माना जाएगा। तो आप हिंदी में पढ़ते हो तो हिंदी वाला पढ़ो, इंग्लिश में पढ़ते हो तो इंग्लिश वाला पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन पेपर दोनों में दिया हुआ रहता है। Paper 1 में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। असल प्रॉब्लम कहाँ आता है, Paper 2 में। Paper 2 में जो 80 मार्क्स का है उसमें भी आपका लैंग्वेज बैरियर नहीं है, क्योंकि ऐसे जो है वो आप हिंदी में चाहो तो हिंदी में लिख सकते हो, इंग्लिश में चाहो तो इंग्लिश में। लेकिन ये चीज जब आप फॉर्म भरने लगते हो उसी समय आपको बताना होता है कि हम जो ऐसे वाला कंपोनेंट है हिंदी में लिखें या इंग्लिश में। जो 80 मार्क्स है उसमें तो आपके पास विकल्प है आइदर हिंदी और इंग्लिश, लेकिन 120 मार्क्स का जो रिमेनिंग पार्ट है, आइदर वो आर्गुमेंट राइटिंग हो, रिपोर्ट राइटिंग हो, रीडिंग कंप्रीहेंशन हो, प्रेसी राइटिंग हो, ग्रामर का पार्ट हो, ये सारे आप चाहो या ना चाहो ओनली इंग्लिश में ही लिखना है। तो इसमें से आपको तो इंग्लिश थोड़ा सा जानना ही होता है, लेकिन जो Paper 1 के पॉइंट ऑफ व्यू से है तो उसको जिसमें आपको मर्जी है पढ़ो। ओके, पार्ट 2 में सेम सिचुएशन, ये आपके हिंदी में सिलेबस दिया हुआ है, ये आपका चैप्टर को इसको देखो, सेम सिचुएशन। ये भाग 3 में यानी कि इसमें 6 थीम मॉडर्न इंडिया का है। अब इसको आपने देखा तो जो ये होम ये टास्क आपका रहेगा, अभी एक तरह से आप first second third fourth fifth, ये 5 डेज में आप क्या करोगे, ये अभी जो आपका पार्ट 1 है यानी कि जो भाग 1 है यानी कि एंशियंट वाला जो पार्ट है, जो थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री है, तो एंशिएंट वाला जो 4 चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर से 4 चैप्टर तक, यानी कि 5 डेज में आपको 4 चैप्टर को कंप्लीट करना है। तो एक अनुसार देखा जाए तो, अ, शुरू में आपको थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। अभी, अ, जो फर्स्ट टाइम एक तरह से पढ़ रहे हो, पढ़ोगे तो उनको एक्स्ट्रा टाइम लगेगा। आप क्या करो, उसको ओरिजिनल, अ, जो है, या तो आपके पास हार्ड बुक है, हार्ड कॉपी है तो ठीक है, नहीं तो सॉफ्ट कॉपी या तो, अ, जो भी है, अ, फॉर एग्जांपल जो भी आप पेड प्रोग्राम में हो तो उनको ज़रूरत रहेगा तो वो मैं उनको सेंड कर दूँगा पर्सनल रूप से, या आप डाउनलोड कर सकते हो एनसीईआरटी के वेबसाइट से, जो आपका फ्री में एनसीईआरटी की बुक्स जो हैं वो फ्री में है। क्यों ओरिजिनल बुक पढ़ने की ज़रूरत है, क्यों उसका नोट्स नहीं चाहिए? नोट्स अंतिम में ज़रूरत होती है कि आप चाहो तो एक साथ यदि मिल जाता है तो आप पूरे को लेकर के नोट्स को रिवाइज कर सकते हो, लेकिन अभी ओरिजिनल मैं इस वजह से कर रहा हूँ, अभी आपको फर-, फर्स्ट फोर्थ चैप्टर यानी कि जो, अ, themes in Indian history part 1 है, एंशिएंट वाला पार्ट है, जो ये आपके जो 4 चैप्टर हैं ये आपके, ठीक है ना, ईंटें मनके और अस्थियाँ, राजा किसान और नगर, बंधुत्व जाति और वर्ग, और विचारक विश्वास और इमारतें, English वाले में ये आप देखो theme 1, bricks beads and bones, Harappan civilization, kings farmers and towns, early states and economics, kingship, caste and class, early society, और थीम 4 थिंकर्स बिलीफ्स एंड बिल्डिंग्स। तो ये 4 चैप्टर आपको फिफ्थ ऑफ सितंबर तक कंप्लीट करना है। सिक्स्थ ऑफ सितंबर को इसका आपको होमवर्क दिया जाए, यानी कि उस, उसका टेस्ट सॉरी होगा, होमवर्क तो ये ऑलरेडी है ही है, ये होमवर्क के फॉर्म में ही, तो उसमें टेस्ट दिया जाएगा। उस टेस्ट में हम क्वेश्चन आपको दोनों में देंगे, Paper 1 के पॉइंट ऑफ व्यू से ऑब्जेक्टिव देंगे, उसमें दोनों में क्वेश्चन पेपर जो होंगे वो हिंदी और English दोनों में होंगे, और जो Paper 2 के पॉइंट ऑफ व्यू से, अ, आपको, अ, आंसर राइटिंग के लिए देंगे, इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप जो है ऐसे आर्गुमेंट, रिपोर्ट उसको भी धीरे-धीरे करके कंप्लीट करो, इस फॉर्म में हम देंगे। तो किसी भी चीज को, हिस्ट्री को ही पढ़ते हो तो उस फॉर्म में पढ़ोगे कि ताकि हम Paper 1 Paper 2 दोनों में उसका कंपोनेंट को हम यूज कर पाए, ठीक है। तो ये इसको फिफ्थ तक आपको कंप्लीट करोगे, सिक्स सितंबर को टेस्ट दिया जाएगा। अब ये देखो जो एनसीईआरटी, अ, थीम्स है, इसमें से हम आपको, अ, जो थीम 1 है bricks beads and bones Harappan civilization, तो इसमें एक हम आपको एज सच ये दिखा रहे हैं, अ, एज ए फॉर्मेट, अ, कि ये ओरिजिनल किस ढंग से इसको पढ़ना है। और अब इसका जो रिकॉर्डेड फॉर्म है वो आपको मिल जाएगा, उसका लिंक जो है, अ, कुछ कुछ चीजें, सारी चीजें नहीं मिलेंगी, कुछ कुछ चीजें जो हैं उनका लिंक मिल जाएगा, आप उनको देखोगे, उनको समझोगे। और हमेशा देखो रीड बिटवीन द लाइंस, जो आपका एकेडमिक एग्जाम होता है, जो आप प्लस टू में दिए होगे, ग्रेजुएशन या कुछ लोगों ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो उसमें क्या होता है ना कि बहुत सारी चीजें टू द पॉइंट नहीं चेक किया जाता है। कुछ ऐसे स्टूडेंट को आप जानते हो या आप अपनी लाइफ से ही संबंधित चीजों को देखते होगे कि बहुत सारी चीजें आपको नहीं आती है, फिर भी आड़े तिरछे मोटा मोटी तौर पे देख लिए तो जाकर के आप पास हो जाते हो, ठीक ठाक मार्क्स आ जाता है, अच्छा खासा आपको मार्क्स मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ जो है, यहाँ आपको प्रॉपर तरीका से टू द पॉइंट चीजों को करना है, इसको लाइन वाइज करना है, लाइन वाइज के साथ साथ रीड बिटवीन द लाइंस भी करना है। तो ये जो थीम वन है ब्रिक्स बिट्स एंड बोन्स, इसमें आपको जो हिंदी, चूंकि हम ये अभी इंग्लिश मीडियम वाला दिखा रहे हैं और हिंदी मीडियम वाला ऑब्वियसली है उसका भी आपको मिल जाएगा। ओके, तो ये है text book for history, text book in history for class twelfth, themes in Indian history part one. ये reference content taken from NCERT for educational purpose, obviously है कि सच कॉपीराइट ऑब्वियसली है, ये एनसीईआरटी का है, तो ये एक तरह से एजुकेशनल पर्पज है, हमने इसको यूज करा है। अब ये देखो जो हड़प्पन सील है, सील क्यों, आज भी देखोगे कि कोई पर्सन होते हैं, जैसे आप किसी से अटेस्टेशन करवाते हो तो वो सिग्नेचर करते हैं, सिग्नेचर करने के बाद आप अपना मुहर मारते हैं, तो मुहर में वो क्या है, उनका नाम लिखा हुआ रहता है और उनका डेजिग्नेशन लिखा हुआ रहता है। ओके, तो डेजिग्नेशन आपका ये है कि क्या है वो एक्चुअल में। यदि आप ये, मैं यदि बोलूं कि मैं रंजीत कुमार, तो रंजीत कुमार की क्या इस समय कोई हैसियत नहीं है क्योंकि मैं जॉब में नहीं हूँ। फॉर एग्जाम्पल जब मैं असिस्टेंट कमांडेंट था तो मान लिया ठीक है कि यस रंजीत कुमार असिस्टेंट कमांडेंट। अब एक्स असिस्टेंट कमांडेंट ऐसा तो कोई डेजिग्नेशन एक तरह से उस ढंग से नहीं होता ना कि उस आधार पे मैं मुहर आपका मारूं, नहीं, उस ढंग से नहीं। लेकिन जो जॉब में है प्रॉपर, जिनके पास अथॉरिटी है, तो वैसे ही सील क्यों कि मान के चलो ट्रेड होता था तो ट्रेड होता था तो सील रहता था कि यस इनका सील लगाया गया। अब इसमें से देखोगे तो ये क्या है कि ये यूनिकॉर्न इसको बोलते थे, क्या है, हड़प्पन सील है, इसको यूनिकॉर्न यानी कि वन सिंग वाला सांड इसको कह सकते हो, बैल कह सकते हो, जो भी कह सकते हो। कर हड़प्पन सील फिगर 1.1 ये जो है is possibly the most distinctive artifact of the Harappan और इंडस वैली सिविलाइजेशन। अभी देखो एक्चुअली में सिविलाइजेशन क्या है, इंडस वैली सिविलाइजेशन यानी सिंधु घाटी सभ्यता। लेकिन हड़प्पा जो बहुत सारे जगह इसमें मिले हैं, आगे आप मैप में देखोगे तो उन जगहों में हड़प्पा का खोज जो है आपका दयाराम साहनी ने 1921 में सबसे पहले एक तरह से प्रॉपर यदि खुदाई वगैरह ये किया, और उसके पहले से ही देखा जाए तो चीजें वर्क हो रही थी, लेकिन प्रॉपर तरीका से देखा जाए तो दयाराम साहनी ने हड़प्पा का खोज की या हड़प्पा में खुदाई वगैरह की। फिर उसके बाद देखोगे कि मोहनजोदड़ो का 1920 में राखाल दास बनर्जी, आर डी बनर्जी, तो ये सारे पर्सन्स वगैरह के बारे में चीजों को देखोगे। करा made of a stone called steatite, seals like this one often contain animal motif. तो एक एनिमल है and signs from a script that remains undeciphered, यानी कि ये कुछ साइन है। देखो जो कुछ लिपियां हैं, मान के चलो कि जो मौर्यन टाइम में है, जो अशोका ने कुछ लिखा है तो जेम्स प्रिंसेप ने उसको डिसाइफर किया, तो उसमें ब्राह्मी, खरोष्ठी, अरमाइक जो लिपियां हैं। लेकिन जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है इसमें कुछ देखो, एक तो एनिमल मोटिफ है, एनिमल मोटिफ के बाद ये कुछ लिखा हुआ है या कुछ जो भी है इसको हम अभी अनडिसाइफर्ड है, यानी अभी हम इसको पढ़ नहीं पाए हैं। Yet we know a great deal about the lives of the people who lived in the region from what they left behind, their houses, pots, ornaments, tools and seals. In other words, from archaeological evidence, let us see what we know about the Harappan civilization and how we know about that. We will explore how archaeological materials is interpreted and how interpretations sometimes change. Of course, there are some aspects of the civilization that are yet unknown and may even remain so. हमने कुछ देर पहले आपको बताया था कि हिस्ट्री जो या जो बीत गया काल है, जो बीता हुआ काल है, बीता हुआ टाइम है, बीता हुआ समय है, उसका स्टडी थ्री सोर्सेस से हम करते हैं। एक तो लिटरेरी सोर्स, यानी कि जो कुछ लिखा हुआ है उसको हम यदि पढ़ पाए हैं, डिसाइफर कर पाए हैं तो उससे। दूसरा है जो आपका आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस, यानी एक्सकवेशन से जो वस्तुएं मिली है, सपोज सील मिला, सपोज आपका अनाज मिले, सपोज कुछ जगह जो मृत प्राणियों के दफनाने का जो तरीका, उसमें से बर्तन, मृतभांड, बहुत सारी चीजें मिली हैं, तो उससे। लेकिन हम प्रॉपर तरीका से चीजों को डिसाइफर नहीं कर सकते हैं। जैसे आज ही कुछ घटना होती है तो जैसे कुछ चीजें हो रही है, फॉर एग्जाम्पल प्राइम मिनिस्टर ने कुछ कहा, कुछ किया, तो दो तरीके का चैनल देखोगे, एक प्रो गवर्नमेंट है, एक अगेंस्ट गवर्नमेंट है। तो जो प्रो गवर्नमेंट बोलेंगे कि देश ने ऐसा प्रधानमंत्री नहीं देखा, ऐसा यशस्वी प्रधानमंत्री जिसने भारत की खोई हुई गरिमा को फिर से उजागर किया, चाहे वो राम मंदिर हो, चाहे जम्मू कश्मीर को भारत में मिलाने का प्रॉपर तरीका से सारी चीजों को। दूसरे कहेंगे कि इससे कमजोर प्रधानमंत्री, इससे डिसाइसिव प्रधानमंत्री देश ने आज तक नहीं देखा। देश ने जो सत्तर साल में किया था, जो सड़सठ साल में, पैंसठ साल में किया, उसको पूरा डिस्ट्रॉय करके जो नेहरू जी ने बनाया, जो इंदिरा जी ने बनाया, उस सारे को बेच करके और देश को बर्बाद कर देंगे। तो जब आज सोच सकते हो कि आपके सामने सारी चीजें हैं, आज एनालिसिस है, आज लिटरेरी सोर्सेस है, आज एक से एक एक्सपर्ट हैं लिखने वाले, सारे चाहे वो इंडिया हो, इंडियन हो, बाहर के लोग हों, एन नंबर ऑफ न्यूज़पेपर, तब तो आप देखते हो कि एक कहता है कि हम देश को एकदम तरक्की पे पहुँचा रहे हैं, दूसरा कहता है कि देश को गर्त में। तो सोचो उस समय का इंटरप्रिटेशन को हम कैसे सही प्रॉपर, तो कुछ चीजें हम इंटरप्रेट कर पा रहे हैं, कुछ चीजें अभी भी नहीं हुई है और कुछ चीज शायद नहीं हो पाएगा। ओके, अब ये देखो इसमें से बहुत सारे जो चीजें हैं, बीट्स, वेट्स, ब्लेड्स, ये सब के बारे में, ये पत्थर के बहुत सारी चीजें हैं। ओके, तो इनके बारे में सारे पढ़ोगे। और देखो बहुत सारा जब नोट्स आप पढ़ोगे तो शायद ये बहुत सारी चीजें मिसिंग होगी, कुछ और चीजें अभी जैसे देखो अब ये इसमें से कुछ टर्म्स हैं कि बीपी का मतलब बिफोर प्रेजेंट, बीसीई का मतलब बिफोर कॉमन ईरा या बिफोर क्रिस्ट, बिफोर क्राइस्ट बोलते हैं, सी का मतलब कॉमन ईरा यानी कि इसको एडी भी बोलते हैं, एनोडोमिनी, और बीसी का मतलब बिफोर क्रिस्ट भी बोलते हैं। सी का मतलब देखो सिरका यानी अप्रोक्सीमेट, जैसे देखो हमने देखा था ना सिरका 600 बीसी यानी अप्रोक्सीमेट। ओके, अब ये देखो ये नोट्स वगैरह जब पढ़ोगे तो ये मैप में नहीं, अब ये देखो ये जो डॉटेड लाइन है तो ये इंडिया का है, अब ये इधर पाकिस्तान का है। अब मोहनजोदाड़ो, आमिर, बालाकोट, सुतका गेंडोर, ठीक है, कोट दीजी, ये आपके क्या है, ये सारे के सारे पाकिस्तान में है। अब इसमें से देखो कुछ चीजें राखीगढ़ी, बानाबली, कालीबंगा, ये अब ये देखो गनेरी वाला ये पाकिस्तान में है। तो ये जो आपका मिटाथल, अब मान के चलो पूछ दिया मिटाथल कहाँ है, तो ये मैप वगैरह प्रॉपर तरीका से जब चीजों को देखोगे तो आपको ये पता चलेगा। तो इस वजह से ओरिजिनल बुक को आप पढ़ोगे। ये आपका देखो कुछ चीजें हैं कि जो जो आपके मिले हैं, तो अब इसमें अर्ली हड़प्पन, मैच्योर हड़प्पन, ये आपका mature Harappan settlements in new sites, early Harappan sites abandoned, तो ये सारे के बारे में आपको। अब ये देखो इसमें से कुछ कुछ चीजें आपको दिया हुआ, area of early Harappan occupation. Next आपका देखो टेराकोटा बुल ये मिला है, तो कौन कौन चीजें कहाँ कहाँ से मिली है वो सारे चीजों को आप ये देखोगे। अब ये बहुत सारे जो इक्विपमेंट्स वगैरह हैं, ये आपको देखो क्या है, ये कॉपर के टूल हैं। ओके, पहले देखोगे कि सबसे पहले क्या स्टोन, स्टोन के बाद टूल। अब ये देखो धौलावीरा के पास ये रिजर्वायर मिला है। ओके, तो इनको अब हाउ आर्टिफैक्ट्स आर आइडेंटिफाइड, तो ये सारे चीजों को आप प्रॉपर तरीका से पढ़ोगे। सिटाडेल्स देखो क्या है, प्लाइट ऑफ हड़प्पा, हड़प्पा कैसे ये खत्म हुआ। फिर है most ancient system yet discovered, अभी भी एक तरह से बहुत सारे चीजों को खोजना बाकी है। नेक्स्ट अब ये देखो कॉपर मिरर, तो मिरर आज के डेट में ग्लास का यूज करते हो, उस समय कॉपर को मिरर के रूप में यूज करते थे। बरियल्स हैं जो किस ढंग से हम सबों को दफनाते थे, उन सारे चीजों के बारे में ये देखोगे। ये देखो मनके वगैरह हैं जो टूल, ये टूल हैं मनका बनाने वाला, फिर ठीक है, ये टूल है आपका इक्विपमेंट, ये मनका बन रहा है, ये डिफरेंट टाइप्स के जो आपके पॉटरी हैं, डिफरेंट टाइप्स के बर्तन हैं। ओके, अब ये देखो जो आपका टेराकोटा फिगराइन है, ये देख रहे हो बहुत सारे आभूषण टाइप का आभूषण वगैरह हैं, फिर उसके हेड गियर हेड गियर हैं। अब ये मैप में आप देखोगे कि जो बाहर सभ्यता का जो वेस्ट एशिया से, तो जो हमारा बाहर से लिंक जो है उसका देखो ये इंडिया का पार्ट है। अब इंडिया में देखो मेसोपोटामिया वगैरह ये सारे जगहों से लिंक है, उसको आप देखोगे, ठीक है। अब ये बहुत सारे जो सील आपके हैं, सिलेंडर, ये सिलेंड्रिकल सील है, फिर आपका डिफरेंट टाइप्स के सील्स आपको ये मिले हैं, ठीक है। Palaces and kings, the end of the civilization, अब सिविलाइजेशन ये एंड कैसे होता है। अब इसमें एविडेंस ऑफ एन इन्वेजन, देखो जो डिफरेंट पर्सन्स हैं, जो हड़प्पन सिविलाइजेशन का जो अंत होता है उसके डिफरेंट डिफरेंट उन्होंने अपने अपने प्रूफ दिए हैं, तो उसके बारे में ये स्टडी ये किया गया है। Next discovering the Harappa civilization, किस ढंग से ये किया गया, तो ये सारे चीजों को आप इसको पढ़ोगे। ओके, फिर लास्ट में देखोगे कि कुछ चीजें जो है वो आपको टाइम लाइन दिया हुआ है। तो देखो दो टाइम लाइन है, एक आपका किस किस एज में ये लार्जर ब्रॉड वे में दिया हुआ है। For example two million BP, BP का मतलब बिफोर प्रेजेंट हुआ ऑलरेडी आपको दिया हुआ था, तो लोअर पैलियोलिथिक, फिर eighty thousand middle palaeolithic, thirty five thousand upper palaeolithic. तो इसमें से ये सारे के सारे जो हैं ये क्या हो रहे हैं, ये आपके सो स्टोन के टूल्स यूज किए जा रहे हैं। लेकिन यहाँ से जो है कैल्कोलिथिक, कैल्कोलिथिक का मतलब एक तरह से कॉपर और आपका जो कॉपर का भी यहाँ भी आपका स्टोन यूज हो रहा है, लेकिन कॉपर यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। फिर देखो 2600 बीसी ये जो है हड़प्पन सिविलाइजेशन, फिर 1000 बीसी अर्ली आयरन मेगालिथिक यानी अर्ली आयरन, तो देखो आयरन से पहले आपका कॉपर स्टार्ट होता है। फिर 600 से 400 सी तो अर्ली हिस्टोरिक। फिर इसमें देखोगे कि M S Watts begin excavation at Harappa, फिर 1920 एक्सकेवेशन बिगिन एट मोहनजोदाड़ो। अब इसमें देखो कुछ जगह देखोगे कि यदि आप लूसेंट पढ़ोगे तो 1921 में दिया हुआ रहेगा आपका ये हड़प्पा का, फिर 1922 में रहेगा आपका मोहनजोदाड़ो का। तो इसमें चूंकि क्या है ना कि हर बुक का स्कोप अलग अलग है, तो एक पर्सन ने सिर्फ खुदाई नहीं किया, बहुत सारे लोगों ने इस पर वर्क किया है। तो इनको पढ़ोगे आप, हिंदी माध्यम वाले हो तो हिंदी माध्यम वाले पढ़ोगे, इंग्लिश माध्यम वाले हो तो इंग्लिश वाले में पढ़ोगे, और जो मैं क्वेश्चन दूंगा ऑब्वियसली है उसके हिंदी और इंग्लिश दोनों में वर्जन में होंगे। तो ये इसमें से आप ये रेगुलर रूप से वर्क करो, कहीं भी धीरे धीरे करके हर ये Mentorship Program में है, आप कोई भी हो, एक हो, दो हो, पांच हो, दस हो, लिमिटेड लोग हैं होते हैं, तो उसको मैं पर्सनल रूप से गाइडेंस ये देना चाहता हूँ, देता हूँ। लास्ट टाइम भी हमने ये Mentorship Program को चलाया था।
हर कैंडिडेट अलग अलग कंडीशन में है। फॉर एग्जाम्पल, जो कैंडिडेट वंस अपियर हो चुके हैं, जो कैंडिडेट कुछ मार्क्स से मिस किए, उन कैंडिडेट का लेवल अलग है, और जो कैंडिडेट फर्स्ट टाइम अपियर होंगे उनका लेवल अलग है। फर्स्ट टाइम अपियर होने में भी कुछ कैंडिडेट हैं जो आप ऑलरेडी हर कोई को एक ही तुला पे नहीं तौल सकते हैं। कुछ स्टूडेंट देखो क्लास में, मान के चलो ट्वेल्थ क्लास में 98 परसेंट, 96 परसेंट, 95 परसेंट, 94 परसेंट ले आते हैं और कुछ लोग को 44 परसेंट आता है। तो दोनों को हम सिमिलर में नहीं देख सकते हैं। लेकिन जब यहाँ कॉम्पिटिटिव exam में होता है तो बहुत बार ये सिचुएशन होता है कि जो 97 परसेंट मार्क्स लाए हुए हैं उनका सिलेक्शन नहीं हो रहा है, लेकिन जो 90, जो 44 परसेंट लाए हुए हैं शायद उनका भी सिलेक्शन होता है। तो आप ये मत सोचो कि हम ये मिस कर चुके हैं, वो मिस कर चुके हैं। आप जिस भी कंडीशन में हो, जिस भी स्थिति में हो, जो भी आपका लेवल है, आप वहां से प्रॉपर तरीका से वर्क स्टार्ट करो, आप वहां से अपना काम स्टार्ट करो। चीजों को ये ना सोचो कि हम eighty percent, sixty percent, seventy percent नहीं ला पाए हैं। सिलेक्शन इसमें क्या है, इसमें आपको 54 परसेंट, 53 परसेंट, 52 परसेंट, फिर मान के चलो 55, कल के डेट में 56, इससे ज्यादा तो नहीं हो रहा है ना। तो आपको इस रेंज में लेस देन 60 परसेंट मार्क्स लाना है। लेकिन बिलीव मी, आपने ऑलरेडी देखा है 60 परसेंट भी आपके लिए बहुत मुश्किल होती है। Paper 1 में 250 का होता है, तो बहुत सारे कैंडिडेट को 140, 130 लाने में भी पसीने छूट जाते हैं। कुछ ऐसे हैं आराम से 150 ले आते हैं, 160 भी लाते हैं। तो आपको जिस भी कंडीशन में हो, आप अपने स्ट्रेंथ वीकनेस को पहचानो और कुछ भी क्वेश्चंस, क्यूरी, डाउट्स है जिन्हें प्रोग्राम ज्वाइन करना है वो प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। मैं लिमिटेड कैंडिडेट को हमेशा आ, सोचता हूँ इसमें से गाइड करने के लिए। अब फॉर एग्जांपल जैसे हम टेस्ट सीरीज जब चलाते हैं तो टेस्ट सीरीज में क्या है, यस आप ज़्यादा कैंडिडेट ले सकते हो, लेकिन उसमें भी Paper 2 सपोज होता है तो Paper 2 को क्या है मैनुअली प्रॉपर चेक करते हैं। Paper 1 में तो मैं बोल देता हूँ यस सेल्फ इवेल्युएट करो, मैं को पेपर दे रहा हूँ उसको सेल्फ इवेल्युएट करोगे, उसके आंसर की मैं बताऊंगा, उसके सैंपल सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड कराऊंगा। लेकिन Paper 2 में क्या है, लाइन वाइज आपको चेक करना है, तो मैं लिमिटेड कैंडिडेट का ही कॉपी चेक कर सकता हूँ। तो सेम सिचुएशन ये Mentorship Program में जिन्हें बेस से तैयार करना है, जिन्हें जीरो से वर्क करना है, तो वो मोस्ट वेलकम। और आप ये टास्क को है फिफ्थ तक पूरा करो, फिर सिक्स्थ को आपको टेस्ट लिया जाएगा और ऐसे ही रेगुलर रूप से आप टेस्ट लिखोगे। अच्छा खराब बात की बात है, धीरे धीरे करके आप लर्न करोगे। फिर Paper 2 में भी चीज़ों को हम प्रोवाइड कराएंगे, Paper 2 में भी आपको टास्क दिया जाएगा, Paper 2 में भी आपको होमवर्क दिया जाएगा। Okay, thank you.